एपिसोड नंबर फाइव की स्टार्टिंग होती है और रोइंग किंग जेफ्यू से कह रहा होता है, लियान आगे आओ और अंकल को हेलो कहो। फिर वो उनके पास जाकर हाथ आगे बढ़ाते हुए कहती है, आप कैसे हैं अंकल, आपसे मिलकर अच्छा लगा। वो व्यक्ति हंसते हुए कहता है, तुम बेवकूफ़ लड़की, तुम फिर से निर्लज हो रही हो, तुम अपने अंकल से ऐसी बातें कैसे कर सकती हो? और वहीं जेफ्यू हैरानी से कहती है, अंकल। और फिर वो रोइंग किंग की ओर देखने लगती है और घबराते हुए मन में कहती है, अरे नहीं, क्या मैं पकड़ी गई हूँ? और फिर सीन शिफ्ट होता है प्रेसिडेंट ऑफ़िस दिखाया जाता है, जहाँ रोइंग किंग जेफ्यू से कह रहा होता है, फेक लियान, तुम्हारी एक्टिंग इतनी भी ज़्यादा बेकार नहीं थी। और फिर वो बात घुमाते हुए कहती है, मैं तो बस अपने अंकल के साथ मज़ाक कर रही थी और मैं नकली कैसे हो सकती हूँ भला। और फिर रोइंग किंग कहता है, लियान शादी से एक रात पहले ही अपने बचपन के प्यार के साथ भाग गई, तुम बिल्कुल हूबहू उसके ही जैसी दिखती हो, सिवाय एक तिल के जो कि तुम्हारे कान पे से गायब है। कि ये बातें सुन जेफ्यू अपना कान छुपाते हुए कहती है, आखिरकार तुम मेरे को इतने ध्यान से क्यों देख रहे हो? और फिर वो शांत हो जाती है और उससे कहती है, तो अब तुम्हारा प्लान क्या है और तुम पहले से ही मेरी पहचान के बारे में जानते थे, लेकिन फिर भी तुमने ये सब नाटक मुझे करने दिया ताकि तुम खुद ही मुझे एक्सपोज कर सको, तो अब बताओ तुम क्या करना चाहते हो? और फिर रोइंग किंग कहता है, चलो ये बात तो अच्छी है कि तुम बेवकूफ नहीं हो, मेरी स्टेप मदर हमेशा मुझे प्रेसिडेंट की सीट पर से हटाने के लिए नए नए प्लान्स बनाती रहती है। लियान और मेरी सौतेली माँ दूर के रिश्तेदार है और इसलिए मेरी सौतेली माँ ने उसे मेरी पत्नी बनाने की कोशिश करी ताकि वो मुझ पर दबाव डाल सके। और फिर जेफ्यू कंफ्यूज होती हुई उससे कहती है, तो क्या तुम ये चाहते हो कि मैं एक डबल एजेंट बनूं जो कि तुम्हारी सौतेली माँ की सारी बातें आकर तुमको बताऊं? तब रोइंग किंग कहता है, हाँ तुमने सही कहा। और फिर जेफ्यू कहती है, तो इसका मतलब है कि अब दाव बदल गया है। और फिर वो रोइंग किंग से कहती है, ठीक है मैं इसमें तुम्हारी मदद कर सकती हूँ, लेकिन ये सब करने के बदले में तुमको मुझे पेमेंट देनी होगी। अब रोइंग किंग कहता है, हाँ ठीक है मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुमको इसके बदले पैसे दूंगा, लेकिन तुमको उससे पहले मुझे इन्फॉर्मेशन बतानी होगी। अब जेफ्यू कहती है, किस तरह की इन्फॉर्मेशन? तब रोइंग किंग कहता है, जैसे कि मेरा नाम रोंग रोइंग किंग है और मैं हैंगोई कॉर्पोरेशन का प्रेसिडेंट हूँ, तो अब तुम्हारी बारी, तुम अपने बारे में बताओ। तब वो कहती है, मेरा नाम जेफ्यू है और मैं उप्स। यहाँ पर वो कहते कहते रुक जाती है और फिर रोइंग किंग अपने मैनेजर को कॉल लगाता है और उससे कहता है, हेलो ली, तुम जेफ्यू के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो। और वहीं उसकी ये सब बातें सुन जेफ्यू घबराते हुए मन में कहने लगती है, अरे नहीं, मैं उसे इस बारे में पता नहीं चलने दे सकती कि मैं जिंदगी जीने के लिए नकली चीजें बनाती हूँ। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर फाइव यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।